हेलो स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत है आज की इस नई वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं लिखावट सुधारने के बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखावट कैसे सुधारे। इस वीडियो में केवल आपको एक तरीका बताने वाला हूँ, जिसको अगर आप फॉलो कर लेते हो तो आपकी भी हैंड राइटिंग मेरे तरह कुछ इस तरीके से होने लगेगी। देखिए फ्रेंड्स, सुंदर हैंड राइटिंग सबके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि आपको कोई भी आपका अंदाज़ा सुंदर हैंड राइटिंग से लगा लेता है। जब भी आप लिखते हैं और आप सुंदर हैंड राइटिंग में लिखते हैं ना, तो कोई समझ कोई भी समझ जाता है कि बच्चा इंटेलिजेंट है, यानी कि पढ़ने में तेज है। अगर आप कितना भी पढ़ने में तेज क्यों ना हो, लेकिन किसी के सामने अगर आप भद्दे तरीके से लिख रहे हैं ना, तो वो समझ जाएगा कि ये बच्चा पढ़ने में तेज नहीं है। देखिए, चाहे आप कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो, चाहे आप स्कूल का एग्जाम दे रहे हैं, कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं या फिर बोर्ड एग्जाम दे रहे हैं, तो उसमें लाखों बच्चे होते हैं, लाखों बच्चों की कॉपियाँ चेक की जाती है, लेकिन उनमें से देखी जाती है तो कुछ बच्चों की हैंड राइटिंग देखी जाती है। जिनकी हैंड राइटिंग अच्छी होती है उनको बहुत अच्छे नंबर दिए जाते हैं, जिनकी हैंड राइटिंग ख़राब होती है उनको कम नंबर दिए जाते हैं। इसी तरीके से होता है, क्योंकि हैंड राइटिंग हैंड राइटिंग टीचर को इम्प्रेस करती है, टीचर को ये बतलाती है हैंड राइटिंग कि बच्चा पढ़ने में तेज़ है, बच्चा मेहनती है, बच्चा मतलब कि बच्चे में कुछ कला है, लिखने की कला है, ठीक है ना। अगर आप एग्जाम में मतलब कि कुछ नहीं याद कर कर गए हैं, केवल आप क्वेश्चन आंसर को बना बना कर लिख देते हो, यानी कि लिख कर चले आते हो, लेकिन आपकी हैंडराइटिंग अच्छी है, बहुत ही बेहतरीन है, तो उसमें आपको नंबर दिए जाते हैं। अगर आपकी हैंडराइटिंग ख़राब है और चाहे कितना भी अच्छा आंसर लिख कर ले जाएंगे, तो पाँच नंबर का आंसर होगा तो आपको दो या तीन नंबर दिए जाएंगे ख़राब हैंडराइटिंग पर, क्योंकि वहाँ पर हैंडराइटिंग आपकी जो है ना टीचर को इम्प्रेस नहीं कर पा रही है, जिस कारण आपको वो नंबर कम दे रहे हैं। तो हैंडराइटिंग इंप्रूव करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो आइए सीखते हैं कि कैसे आप हैंडराइटिंग को इम्प्रूव करेंगे, यानी कि कैसे आप हैंडराइटिंग को सुंदर बनाएंगे। तो आइए सीखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हैंडराइटिंग को सुंदर बनाने के लिए सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ होता है ना, पेन को पकड़ना होता है, यानी कि पेन को कैसे पकड़े। बहुत सारे बच्चे को पेन पकड़ना ही नहीं आ रहा है, जिस कारण उनकी हैंडराइटिंग बहुत ही ख़राब हो रही है। अगर आप पेन को अच्छे तरीके से पकड़ना सीख जाएंगे ना, तो आपकी हैंडराइटिंग बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन होने लगेगी, क्योंकि पेन पकड़ने से ही आपको कॉन्फिडेंस आता है और likhne ka tarika मालूम होता है, ठीक है ना। तो देखिए पेन को आपको कैसे पकड़ना है समझिएगा ध्यान से। तो देखिए यहाँ जो पेन का आप ढक्कन देख रहे हैं ना, जहाँ से पेन खुलती है, देखिए ये पेन का ढक्कन होता है यहाँ पर जो आगे का, जहाँ से ये पेन खुल रही है, सेम इसी ढक्कन के पास से आपको पेन को पकड़ना है। यहाँ से देखिएगा ध्यान से, यहाँ से आपको पेन को पकड़ना है। पहले ये समझिए कि कहाँ से पेन को पकड़ना है, यहाँ से पकड़ना है। ये जो आपका ढक्कन खुलता है यहाँ से, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि यहाँ यहाँ से पकड़ने लग जाते हैं, कोई कोई यहाँ से पकड़ने लग जाते हैं, जिसके कारण उनकी हैंडराइटिंग ख़राब होने लगती है। तो जो पेन का ये आपका ढक्कन खुलता है, इसके थोड़े ही ऊपर यहाँ से आपको पेन को पकड़ना है अच्छे तरीके से। बहुत ही ध्यान से देखिएगा कहाँ से पेन को पकड़ना है।
थोड़े ही इसके ऊपर से पकड़ना है, ठीक ना। चलिए उसके बाद देखिए कैसे पेन को पकड़ना है। तो आपको पेन को ये आगे की दो उंगली रहेगी पेन को पकड़ने में, और ये एक उंगली, तीसरी उंगली आपको सपोर्ट के लिए रहेगी। कहाँ पर? यहाँ इसके नीचे सपोर्ट के लिए इस तरीके से रहेगी, ठीक है ना। देख लीजिएगा अच्छे तरीके से, यही आपका पोजीशन रहेगा पेन को पकड़ने के लिए। उसके बाद आपको लिखना स्टार्ट करना है। तो कैसे लिखना है देखिए, एक एक करके ध्यान से समझिए। तो देखिए सबसे पहले हम लिख रहे हैं कि तो यहाँ पर देख सकते हैं हमने लिखा कि राम किताब पढ़ता है। तो राम किताब पढ़ता है कैसे लिखा हमने, तो लिखने के तरीके पर आपको गौर करना है और समझना है, बस इसी चीज़ को आपको समझ लेना है कि कैसे लिखा जा रहा है, ठीक है ना। तो देखिए लिखने के तरीके में एक चीज़ सबसे कॉमन है, सबसे पहली चीज़ कि ये जो स्पेस है ना, सबके जगह स्पेस समान है, यानी कि यहाँ जितना स्पेस है सेम इतना ही स्पेस यहाँ पर रखा गया है और इतना स्पेस यहाँ पर रखा गया है। सेम इसी चीज़ को आपको फॉलो करना है। हर एक शब्द के बीच में जितने भी शब्द आप लिखें तो हर एक शब्द के बीच में एक समान गैप रखें, यानी कि आपको गैप को एक समान रखना है। जितना यहाँ गैप रहेगा उतना ही हर जगह गैप रखना है। यही बच्चे गलती कर रहे हैं। बच्चे क्या करते हैं, देखिए यहाँ पर करते क्या है कि यहाँ पर लिखेंगे राम और यहाँ पर लिख देंगे, यहाँ पर राम लिखेंगे, ठीक इसके बाद यहाँ पर किताब लिख देंगे, यहाँ पर किताब लिखेंगे ऐसे, और यहाँ पर लिखेंगे पढ़ता, और यहाँ पर लिखेंगे है। या ऐसे इतना दूरी दूरी बनाकर कभी पास पास बनाकर करने लगते हैं, जिस कारण उनकी Handwriting बहुत ही ख़राब होने लगती है। लेकिन आपको ऐसे नहीं करना है, सेम जितना दूरी यहाँ पर रहेगा हर एक जगह हर एक शब्द के बीच में वही डिस्टेंस होना चाहिए, एक ही समान, ठीक है ना। उसके बाद इसके नीचे का भी जो डिस्टेंस है वो भी आपको एक समान रखना है, न ज़्यादा बड़ा करना है न ज़्यादा छोटा करना है। देखिए यहाँ जितना नीचे स्पेस है सब जगह उतना स्पेस है। बच्चे बहुत सारे गलती कर रहे हैं, ऐसे लिख रहे हैं, ऐसे ऐसे इस तरीके से लिख रहे हैं, ऐसे, ये गलत तरीका है। ये कोई अक्षर बड़ा कर दे रहे हैं, कोई अक्षर छोटा कर दे रहे हैं, इससे ही Handwriting बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो रही है। तो ऐसे आपको नहीं करना है। आपको करना क्या है कि आपको एक समान साइज में शब्दों को लिखना है और नीचे का स्पेस देना है वो भी एक समान ही देना है, ठीक है ना। और बीच का भी स्पेस आपको एक समान रखना है, ठीक। ये तीन चीज़ें आपको दिमाग में बैठाना है कि ये वाला स्पेस एक समान होना चाहिए, शब्द को भी एक समान बनाना है, जैसे कि र एक समान ऐसे बनाना चाहिए। बच्चे कर क्या रहे हैं, ऐसे र बना देंगे, ऐसे ऐसे इस तरीके से कोई बड़ा छोटा बना रहे हैं, नहीं ऐसे आपको नहीं बनाना है, एक समान आपको बनाना है, ठीक है ना। और ये जो नीचे का गैप है ये भी एक समान होना चाहिए, ठीक। ये तीन चीज़ें चार चीज़ें को अगर आप सीख जाएंगे तो आप बेहतर Handwriting बनाने लगेंगे। और इसको आपको सीखने के लिए आपको बुक लेना है, बुक से आपको क ख ग घ अ आ इन सब की प्रैक्टिस करनी है, या फिर जैसे जैसे शब्द लिखा गया है सेम टू सेम उसी तरीके से आपको बनाना है, ठीक है ना। अब चलिए ये हिंदी की Handwriting हो गई, थोड़ा सीख लेते हैं इंग्लिश की Handwriting. तो आइए इंग्लिश की Handwriting देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर देखिए हमने यहाँ पर लिखा कि this is a cat, this is a cat लिखा। तो यहाँ पर देखिए इसमें भी सेम वही तरीका, जितना यहाँ स्पेस है उतना हर जगह स्पेस हमने रखा है, ठीक है ना। उसके बाद इसके ऊपर का भी साइज हमने सेम रखा है, जितना साइज हर जगह है उतना ही साइज, मतलब जितना यहाँ है उतना ही सभी जगह साइज को रखा है। तो इस चीज़ को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से ध्यान देना है। और देखिए इसमें भी आपको शब्द को एक साइज का बनाना है, ऐसे एक साइज का जैसे ही बनाएंगे ना तो ये अच्छा लगेगा देखने में। कहते क्या है बच्चे कि कोई ज़्यादा अक्षर बड़ा कर देते हैं, कोई ज़्यादा अक्षर छोटा, ऐसे आपको नहीं करना है, एक साइज का बनाना है और एक साइज का आपको डिस्टेंस भी रखना है, जिससे आपकी Handwriting देखने में बहुत ही अच्छा लगेगी, ठीक है ना। तो बस इन्हीं सुझाव को फॉलो करना है और इन सुझाव को फॉलो करके आप भी अपनी Handwriting सुधार सकते हैं, ठीक है ना। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आपको इसके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।